नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari अध्यापक के इस YouTube channel पर। और आज की वीडियो एक मैराथन वीडियो है जिसमें हम class 3rd, class 4 और क्लास 5 की ईवीएस की जो एनसीईआरटी की पुस्तक है उसकी पूरी समरी को कवर करेंगे। CTET एग्जाम में 15 नंबर की ईवीएस पेडागॉजी आती है। इसके अलावा जो ईवीएस कंटेंट पूछा जाता है उसमें एनसीईआरटी की ईवीएस ही ज्यादातर पूछी जाती है। तो ज्यादा टाइम नहीं लूंगा मैं आपका, कम समय में जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं सभी इंपॉर्टेंट चीजों को मैं कवर कर लूंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले class 3rd से शुरू करते हैं। class 3rd में मुझे जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट मिले सबको आपके सामने रख देता हूं। और हां, इसमें मैंने एक दो पेडागॉजिकल पॉइंट भी रखे हैं तो वो भी आप याद रखिएगा। देखिए सबसे पहले ये पढ़ लीजिए जिगसॉ का खेल। तो जिगसॉ पहेली किसको कहते हैं? जैसे मान लीजिए कोई भी चित्र है, कोई भी चित्र है, हमने इसको काट दिया पूरा, जैसे मान लीजिए ये पेपर पर है तो पेपर को हमने पूरा काट दिया, फाड़ दिया, फिर इन पेपरों को मिलाना, जिसको जोड़कर दोबारा से इस चित्र को बनाना, उसको हम जिगसॉ का खेल कहते हैं। क्या कहते हैं? जिगसॉ का खेल कहते हैं। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट सबसे बड़ा आपके नीचे है, एक कलाकार हैं विष्णु चंचलाकर, ये कहां के हैं? तो ये मध्य प्रदेश के हैं। मध्य प्रदेश में शहर का नाम है इंदौर। तो ये सूखे पत्तों से बढ़िया बढ़िया चित्र बनाते थे, उसके लिए बहुत फेमस हैं ये, तो ये भी आप याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है, अपने इलाके में गाई या सुनाई जाने वाली पानी से जुड़ी कविताएं और गीत बच्चों को कक्षा में गाएं, इससे अपने समुदाय के ज्ञान और कला के प्रति उनका लगाव बढ़ेगा। तो ये पेडागॉजिकल पॉइंट है, है ना, बच्चों को सिखाने के लिए उनके आसपास जो चीजें हैं उससे संबंधित पढ़ाया जाए। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। मकान कब घर बन जाता है, इस पर चर्चा करवाना, मकान और घर के अंदर अंतर को स्पष्ट करना। जैसे मान लीजिए कोई भी प्रश्न आपकी परीक्षा में आएगा अगर CTET में कि दो चीजों का अंतर बताना है कि इन दो चीजों में अंतर क्या है, तो उन पर क्या करवा सकते हैं? चर्चा। चर्चा करवाकर उन दो चीजों में अंतर स्पष्ट किया जा सकता है, ये भी आप आ, समझ लीजिए। चूहों से संबंधित एक फैक्ट है, चूहे क्या है, उनकी देखने की क्षमता कम होती है। चूहों की देखने की क्षमता कम होती है, उनके सूंघने, छूने और स्वाद वाली क्षमताएं अधिक तीव्र होती हैं। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है आपका चूहों से। इसके अलावा छिपकली है ना, तो कतारें बांधे बांधे कहां चींटियां दौड़ी जाती हैं, तो छिपकली को तो देखो चलती है जो गश्त लगाती है, और कतारें, अच्छा यहां पर यह दिया गया है कि छिपकली क्या है, उसका चलना एक तरह का गश्त लगाना होता है। इसके अलावा जो चींटियां होती हैं वो कतारों में चलती हैं, तो इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे बढ़ते हैं, चलिए एक यहां पर यह सबसे ज्यादा पूछा जाता है, हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। गांधी जी की डेढ़ सौवीं वर्षगांठ थी, जयंती थी, उस पर हमने स्वच्छ भारत अभियान जो प्रोग्राम है वो शुरू किया गया था। कब शुरू किया था डेट बताएंगे आप नीचे कमेंट सेक्शन में, उसकी आप लोग वर्ष बताएंगे कि किस वर्ष शुरू किया गया और कब शुरू किया गया। ठीक है, बीजी के साथ हम गुरुद्वारे गए थे, वहीं लंगर में दाल रोटी खाई थी। तो, तो एक तरह का लंगर भोजन होता है जिसमें दाल रोटी मिलती है, ये कहाँ मिलता है? गुरुद्वारे में, ये आपको पता होगा। बच्चे खुले माहौल में अपनी बात बेझिझक कहते हैं, तो सबसे बड़ा पेडागोजिकल पॉइंट है ये। बच्चे सबसे ज्यादा बेझिझक बात कहाँ कहते हैं? खुले माहौल में, है ना। एक दूसरे के खाने के बारे में सुनकर हम अपने खाने की जुड़ी संकुचित सोच को हट सकते हैं, इसी से दूसरे लोगों के बारे में हमारी समझ बढ़ेगी। बच्चों को संबंध बनाना और ऐसा माहौल जरूरी बनाना जरूरी है जहां उनकी बात संवेदनशीलता से सुनी जाए। तो संवेदनशीलता अपने आप में बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बच्चों की बात हमेशा संवेदनशीलता से ही सुनी जाती है, ये प्रश्न पहले भी आ चुका है, ठीक है। तो ये पेडागोजिकल पॉइंट है आपका। आगे बढ़ते हैं, यहां पर कुछ जगहों से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट थे, उसमें मैं उनको भी क्लियर कर देता हूं। जैसे हांगकांग, हांगकांग में क्या होता है, एक सांप की डिश होती है खाने की, है ना, जिसको लिंग हू फैन कहते हैं। वहां पर लोग सांप खाते हैं, सांप पकड़कर खाते हैं, और उस होटल वहां पर क्या है, सांप जो डिश बनती है उसका नाम है लिंग हू फैन, है ना। ये कहां पर खाया जाता है? हांगकांग में। कश्मीर से संबंधित एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहां पर कि जो मछली होती है तेल में बनी होती है, तो तेल में बनी मछली सबसे ज्यादा कश्मीर में खाई जाती है। और फिर इसके बाद गोवा से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि गोवा में जो मछली खाई जाती है वो नारियल के तेल में बनी मछली होती है और वो समुद्र की मछली होती है, ठीक है। तो सरसों के तेल में बनी मछली कश्मीर में खाई जाती है और नारियल के तेल में बनी समुद्र की मछली है गोवा में खाई जाती है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गए। आगे है केरल से संबंधित एक फैक्ट है, तो वहां पर क्या होता है, नारियल डली हुई किसी भी करी के साथ उबला हुआ टेपिओका मिल जाए तो मजा आता है। तो या, या ये भी एक केरल की डिश है जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नारियल डली हुई किसी भी करी के साथ, करी के साथ उबला हुआ टेपियोका। तो यहां पर ज्यादातर ये पूछा जाएगा कि उबला हुआ टेपियोका या फिर टेपियोका नामक जो व्यंजन है वो कहां पर खाया जाता है, तो आप बोलेंगे केरल में, ठीक है। पेड़ में छेद बनाऊं, उसमें छिपे कीड़े में खाऊं, टुक टुक करता जाऊं, कड़फोड़वा कहलाता हूं। तो ये एक तरह का पक्षी है, ये क्या करता है, पेड़ में छेद बना देता है, है ना, उसको, और कीड़े मकोड़े छेद करके उसमें से कीड़े मकोड़े खा लेता है। इसका नाम है कटफोड़वा। क्या नाम है? कटफोड़वा, याद रखेंगे कटफोड़वा। इससे संबंधित एक प्रश्न भी मैं आपसे पूछूंगा, है ना, आगे चल के। चलिए चलिए आपके लिए एक प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी बार बार पूछा जाता है। सुई जैसी चोंच है इस चिड़िया की, जो कि पत्ते सिलने का काम करती है, सिलने वाली। पत्ते सिलकर घर बनाऊं, यानी कि ये घर बनाती है पत्ते सिलकर, डैश चिड़िया में कहलाऊं। कौन सी चिड़िया है जो पत्ते सिलकर अपना घर बनाती है? ठीक है, तो इसका जवाब आप लोग देंगे नीचे कमेंट सेक्शन में।
चलिए एक और है, जानवर, मैं जानवर खाकर मैं जगह साफ कर देता हूं, यानी कि ये कौन सा पक्षी है जो जानवर खाकर जगह को साफ करता है। ऊंचे डैश में उड़ता हूं, यानी कि ऊंचे आसमान में उड़ता है, और गिद्ध में कहलाता हूं, इसका नाम है गिद्ध। ठीक है, क्या नाम है? गिद्ध। तो सफाई का काम कौन करता है? गिद्ध, याद रखिएगा। पक्षियों के उड़ने, चलने और गर्दन घुमाने के तरीके अलग अलग हैं। मैना क्या करती है? देखिए मैना, मैना झटके से अपनी गर्दन पीछे करती है, उल्लू अपनी गर्दन पीछे तक घुमा सकता है। तो पीछे तक अगर गर्दन घुमाने की बात आए तो आप लोग उल्लू बोलेंगे, अगर झटके से पीछे गर्दन करने वाली बात आए तो आप मैना बोलेंगे। पक्षियों के पंख अलग अलग रंग व डिजाइन के होते हैं, उनके पंख उड़ने में मदद करते हैं। इतना ही नहीं, पंख उनके शरीर को गर्म भी रखते हैं। ये भी एक विशेषता याद कर लीजिए। समय समय पर पक्षी अपने पुराने पंख झड़ जाते हैं और नए पंख आ जाते हैं। तुमने भी कई बार पक्षियों के गिरते हुए पंखों को देखा होगा। तो अलग अलग रंग, अलग अलग डिजाइन होते हैं पक्षियों के ये पंखों पर, और याद रखिएगा कितना का, किस काम में आते हैं, पंख उनके शरीर को गर्म रखते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए यहां पर एक ब्रेल लिपि से संबंधित एक फैक्ट बताया गया है। ब्रेल लिपि तो एक मोटे कागज पर एक नुकीले औजार से बिंदु बनाकर लिखा जाता है। इसमें ब्रेल कागज पर हाथ फेर कर पढ़ा जाता है कि उस पर क्या लिखा है। जैसे एक मोटा कागज है, आप उसमें एकदम उस पर वो बना दोगे, है ना, किसी औजार से नुकीले टाइप के गोले बना दोगे उसमें, तो कोई व्यक्ति होगा तो वो ऐसे हाथ फेरेगा, है ना, हाथ फेर के उसको पता चलेगा क्या लिखा है। इस तरह की लिपि में मोटे कागज पर उभरे हुए बिंदु बने रहते हैं। उभरे होने के कारण इन्हें छूकर पढ़ा जा सकता है। यह लिपि छह बिंदुओं पर आधारित है। ठीक है, कितने बिंदुओं पर आधारित है? छह बिंदुओं पर। आजकल ब्रेल में नए नए परिवर्तन हैं, इससे पढ़ना लिखना और भी आसान हो गया है। ब्रेल लिपि अब कंप्यूटर के द्वारा भी लिखी जाती है, लिखी जा सकती है। ठीक है, तो ब्रेल लिपि से संबंधित फैक्ट है। आगे है रूढ़िवादी धारणा जो भी होती है, लड़का लड़की में भेदभाव है, जैसे जेंडर विषमता है, इन पर जो चर्चा है वो संवेदनशील होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए? संवेदनशील। तो संवेदनशील जो टॉपिक होते हैं उन पर संवेदनशीलता से ही चर्चा होनी चाहिए, ये आप याद रखेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए एक, एक तरह का जो खेल है जिसमें एक पैर ऊपर करके जो खेल खेलते हैं, इसको स्टापू कहते हैं। क्या कहते हैं? स्टापू, है ना। तो जैसे एक यहां पर ऐसे ऐसे खेल खेल रहे हैं बच्चे, इसको स्टापू कहते हैं। असम के मोलन गांव से आया हूं, तो सबसे पहले फैक्ट आपके लिए यह है कि मोलन गांव कहां पर है? असम में। यहां पर बहुत बारिश होती है, इसलिए हमारे घर जमीन से लगभग 10 से 12 फुट ऊंचे होते हैं। तो 10 से 12 फुट ऊंचे घर कहां पर पाए जाते हैं? असम में। इन्हें मजबूत बांस के खंभों से बनाया जाता है, खंभों पर बनाया जाता है। ये अंदर से भी लकड़ी के ही होते हैं, है ना। तो ये एक बहुत बड़ी विशेषता है, आप याद कर लीजिए, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं।
एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है मनाली से, तो ये कैसा इलाका है? पहाड़ी इलाका। बारिश बहुत होती है, बर्फ भी पड़ती है यहाँ पर, ठंड ज्यादा रहती है, है ना। यहाँ पर जो मकान है वो पत्थर और लकड़ी के बने होते हैं, है ना, याद रखेंगे मनाली में जो मकान है वो पत्थर और लकड़ी के बने रहते हैं। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट राजस्थान से है। बारिश राजस्थान में कम होती है, सूख खूब गर्मी पड़ती है, ये आपको पता है। मिट्टी के घर होते हैं यहाँ पर। कैसे घर होते हैं? मिट्टी के। और इनकी दीवारें काफी मोटी होती हैं, इन दीवारों को मिट्टी से लीप पोत कर सुंदर बनाया जाता है। छतें जो होती हैं इनकी कटीली झाड़ियों की बनी होती हैं। याद रखेंगे राजस्थान में जो घर होते हैं वो मिट्टी के बने होते हैं, मोटी दीवारें होती हैं, उनकी जो छतें हैं वो कटीली झाड़ियों की बनी होती हैं। चलिए यहाँ पर थर्ड क्लास के एनसीईआरटी फैक्ट हैं वो सारे कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। थर्ड क्लास एकदम खत्म, इतने ही इंपॉर्टेंट फैक्ट थे। इसके अलावा अगर कोई भी फैक्ट है थर्ड क्लास में आपको दिखा है तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना, ठीक है। और अब हम चलते हैं फोर्थ क्लास की ओर। फोर्थ क्लास में देख लेते हैं कि कौन कौन से एनसीईआरटी के फैक्ट हैं। तो सबसे पहले है एक, आप देख रहे हैं बांस का पुल है, तो कहां पर है ये बांस का पुल, विशेषता जान लेते हैं इसकी। देखिए जो बांस के यहां पर ये बोला गया है कि हमारे यहां बारिश बहुत होती है, तो जहां पर बारिश होती है पानी भर जाता है घुटनों तक, वहां पर बांस के पुल पाए जाते हैं। कैसे पुल पाए जाते हैं? बांस के पुल। चलिए और आगे क्या है, ये है लद्दाख। लद्दाख जगह है जम्मू कश्मीर में लद्दाख। यहाँ पर जो एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए ट्रॉली का इस्तेमाल करते हैं। ये देखिए आप ट्रॉली दिख रही है आपको, नदी पार करने के लिए मजबूत लोहे की रस्सी होती है। यह दोनों तरफ से भारी पत्थरों या पेड़ों से कसकर बंधी रहती है। ट्रॉली यानी कि लकड़ी से बना झूला, लकड़ी का बना झूला होता है। पुली की मदद से इस रस्सी पर सरकती है। एक पुली लगाई जाती है यहाँ पर, देखिए देखिए मैं यहाँ पर मार्क कर रहा हूँ, ये इसको कहते हैं पुली। पुली की मदद से सरकती है ये, ठीक है। यहाँ पर हम चार पांच बच्चे एक साथ ट्रॉली में बैठकर पहुंच जाते हैं नदी के उस पार। तो नदी पार करने के लिए लद्दाख में ट्रॉली का इस्तेमाल किया जाता है। किस चीज का? ट्रॉली का। और देखिए यहाँ पर एक पानी निकालने की कोशिश की जा रही है, है ना। इसको कहते हैं, देखिए ये जो तरीका है ना, ये यहाँ पर ये लगा है, इसको कहते हैं पुली यानी कि घिरनी। तो घिरनी का इस्तेमाल किया जाता है पानी निकालने के लिए, ठीक है। किस चीज का? घिरनी का। इसको हम पुली कहते हैं, पुली। आगे चलते हैं केरल की तरफ। और केरल में क्या है? एक वल्लम है। क्या है वल्लम? बच्चे पानी पार करने के लिए वल्लम। वल्लम क्या है? लकड़ी की बनी छोटी सी नाव। लकड़ी की बनी एक नाव होती है जिसको हम वल्लम कहते हैं। वहां पर बच्चे स्कूल जाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं।
बैलगाड़ी का प्रयोग किया जाता है मैदानी इलाकों में, जितने भी मैदानी इलाके हैं उनमें बैलगाड़ी का प्रयोग किया जाता है। राजस्थान में रेगिस्तान है, यहाँ पर रेती रेत होता है तो रेत खूब तपती है, हम ऊंट पर गाड़ी में बैठकर स्कूल पहुंचते हैं। तो राजस्थान में बच्चे किस चीज़ का प्रयोग करते हैं स्कूल पहुंचने के लिए? ऊंट का, ऊंट गाड़ी का, ठीक है। मैदानी इलाकों में बैलगाड़ी का, और केरल में वल्लम का, लद्दाख में ट्रॉली का, है ना। तो याद रखिएगा। जुगाड़, आपने देखा होगा इस तरह की जुगाड़ें होती थी, इनको नाम ही इसका जुगाड़ था। तो अभी काफ़ी टाइम से नहीं है, बिल्कुल बंद हो चुकी हैं। बर्फ पर चलते बच्चे, उत्तर की जो पहाड़ियां हैं वहां पर बर्फ पर चल के जाते हैं बच्चे। मीलों फैली बर्फ पर चलकर हम हाथ पकड़ पकड़कर बर्फ पर पैर जमाते हुए ध्यान से चलते हैं। ताजी बर्फ में पैर धंस जाते हैं, अगर बर्फ जमी हो तो फिसल फिसल भी सकते हैं। तो उत्तर की जो पहाड़ियां हैं हमारी, उन पर बच्चे बर्फ पर चलकर चलकर स्कूल जाते हैं। उत्तराखंड की अगर बात कर लेते हैं तो ऊबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते होते हैं, है ना। ऊबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते कहाँ पर होते हैं? उत्तराखंड में। पहाड़ी इलाकों में रहते हैं ये बच्चे। यहाँ दूर दूर तक ऊबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते हैं। मैदानों या शहर में रहने वाले बच्चों को भले ही मुश्किल भले ही मुश्किल लगे, हम तो भागते हुए पहाड़ी रास्ते पार कर जाते हैं, है ना। तो यही पूछा जाएगा कि ऊबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते कहाँ पर हैं, तो उत्तराखंड में। आगे देख लेते हैं और इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है। मगरमच्छ से संबंधित कुछ फैक्ट है यहाँ पर देखिए। अच्छा, यहाँ पर बोला गया है, अच्छा वो है कान सुनने में मदद करते हैं। कुछ जानवर कान बाहर दिखते हैं, कुछ के नहीं, है ना। आपने देखा होगा कुछ जानवरों के जो कान है वो बाहर दिखते हैं, कुछ जानवरों के जो कान है वो बाहर नहीं दिखते। आपने गाय देखी होगी, आपने कुत्ता देखा होगा, बिल्ली देखी होगी, तो इनके क्या है, कान बाहर की तरफ हैं। आपने मेंढक देखा होगा, आपने मगरमच्छ देखा होगा, इनके कान नहीं दिखते आपको। आपने छिपकली देखी होगी, इसके कान आपको बाहर उभरे हुए नहीं दिखेंगे। पक्षियों के कान दिखते नहीं, लेकिन उनके सिर के दोनों तरफ छोटे छोटे छेद होते हैं। ये पंखों से ढके रहते हैं। इन्हीं छेदों की मदद से पक्षी सुनते हैं। अगर तुम ध्यान से देखोगे तो छिपकली के भी छोटे छेद जैसे कान दिखाई देंगे, मगरमच्छ के भी छोटे छेद जैसे कान दिखाई देंगे, लेकिन आसानी से दिखाई नहीं देंगे। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट चीज और है, जानवरों की खाल पर जो डिजाइन होते हैं, जैसे जेबरा है, है ना, कोई भी कुत्ता है, तो उनके शरीर पर जो डिजाइन होते हैं उनके शरीर पर बाल होने के कारण होते हैं। ये याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि जानवरों की खाल पर जो डिजाइन होते हैं उनके शरीर पर बाल होने की वजह से होते हैं, वो बाल होते हैं उसी वजह से वो डिजाइन होते हैं, ठीक है।
जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई देते हैं उनके शरीर पर बाल होते हैं। एक चीज और, जिन जानवरों के कान बाहर की ओर निकले रहते हैं जैसे गाय भैंस है ना, उनके शरीर पर बाल होते हैं और वे बच्चे देते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट याद कर लीजिए। जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई नहीं देते उनके शरीर पर बाल नहीं होते, वे अंडे देते हैं। तो ये आप याद रख लीजिए, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। आगे चलते हैं, ये है हाथियों से संबंधित। एक सबसे पहले इसको कवर कर लेते हैं कि हाथियों के झुंड में सभी फैसले सबसे बुजुर्ग हथनी ही लेती है। जो सबसे बुजुर्ग हथनी होगी ना, वो सबसे जरूरी सारे फैसले वही लेगी हाथियों के झुंड में। एक बड़ा हाथी एक दिन में 100 किलोग्राम से ज्यादा पत्ते खा सकता है, है ना। तो ये पहली विशेषता। हाथी बहुत आराम करते हैं, यह एक दिन में केवल दो से चार घंटे ही सोता है। हाथी को पानी और कीचड़ से खेलना पसंद है, इससे उसके शरीर को ठंडक मिलती है। वैसे उसके कान भी पंख की पंखे की तरह होते हैं, गर्मी लगने पर वो कान हिलाकर अपनी हवा करता है। ठीक है, तो ये ये तो से सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट और भी हैं। नंदू तो सिर्फ दो महीने का, यानी कि दो महीने के नंदू यानी कि हाथी की बात की जा रही है जिसका वजन 200 किलोग्राम है। दो महीने के हाथी का वजन कितना होता है? 200 किलोग्राम। नंदू हाथी अपने झुंड के साथ रहता है। हाथी झुंड में रहते हैं, याद रखना, हाथियों के झुंड में केवल हथनियां ही और बच्चे रहते हैं, और हाथियों का जो भी झुंड होगा उसमें केवल हथनियां होंगी और बच्चे होंगे। झुंड की सबसे बुजुर्ग हथनी पूरे झुंड की नेता होती है। एक झुंड में 10 से 12 हथनियां और बच्चे होते हैं। हाथी 14-15 साल तक ही इस झुंड में रहते हैं, फिर वे झुंड छोड़ देते हैं और अकेले रहते हैं। नंदू जब भी 14 से 15 साल का हो जाएगा तो वो झुंड छोड़ देगा। ठीक है, हाथियों की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि झुंड में क्या है, हथनियां और बच्चे होते हैं। 14-15 साल का जब हाथी हो जाता है तो वो झुंड छोड़ देता है। हाथी परेशानी आने पर एक दूसरे की मदद करते हैं, अपने बच्चों की देखभाल और सुरक्षा के लिए एक दूसरे का साथ देते हैं। तो ये भी एक बड़ी विशेषता है हाथियों की, ये भी आप याद रखिएगा और सबको लिखते जाइएगा आप, ठीक है, अपनी अपनी लैंग्वेज में। बगुला भैंस पर क्यों बैठा है, क्यों बैठता है, चलिए नीचे बताइए कमेंट सेक्शन में। कौन सा संबंध होता है बगुला और भैंस का, जो बगुला भैंस की भैंस पर बैठा रहता है। चलिए, एक खेजड़ी वृक्ष की बात आ गई है तो यह रेगिस्तानी इलाके में खूब पाया जाता है। इसे ज़्यादा पानी की जरूरत नहीं होती। इस पेड़ की छाल दवा के काम आती है और इसकी लकड़ी को भी कीड़ा नहीं लगता। इस पेड़ की फलियों की सब्जी बनाई जाती है। इसकी पत्तियां वहां पर रहने वाले जानवर खाते हैं और इसकी छाया में तुम सब बच्चे भी खेलते हैं। तो काफी छायादार वृक्ष होता है खेजड़ी का वृक्ष, और ये सारी इसकी विशेषताएं हैं कि रेगिस्तानी इलाके में पाया जाता है, इसकी छाल दवा के काम आती है, इसकी लकड़ी को कीड़ा नहीं लगता है, है ना, ये सारी इसकी विशेषताएं हैं।
अब यहाँ पर एक है अमृता के बारे में बोला गया है कि राजस्थान के जोधपुर के पास खेज खेजड़ली गांव में रहने वाली थी। उस गांव का नाम खेजड़ली क्यों था? उसके गांव में खेजड़ी के बहुत से पेड़ थे, इसलिए खेजड़ली उस गांव का नाम था। कोई भी पेड़ वहां पर काटता नहीं था, ना ही कोई शिकार करता था। आज से 300 साल बाद भी यहाँ के लोग विश्नोई कहलाते हैं, पेड़ों और जानवरों की रक्षा करते हैं। इसकी लंबी कहानी है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। खेजड़ली कहाँ पर है? राजस्थान में, रेगिस्तान में, राजस्थान के जोधपुर में, ठीक है। यहाँ पर खेजड़ी वृक्ष पाए जाते हैं, इसलिए यहाँ पर इस गांव का नाम खेजड़ली रखा है। यहाँ के जो लोग हैं वो विश्नोई कहलाते हैं, जो कि इस पेड़ों की रक्षा करते हैं। आगे है मक्खी की बात हो रही है, रानी मक्खी। तो एक छत्ते में एक रानी मक्खी होती है जो अंडे देती है। छत्ते में कुछ नर मक्खी भी होते हैं। छत्ते में बहुत सारी काम करने वाली मक्खियां भी होती हैं। ये दिन भर काम करती हैं, शहद के लिए फूलों का रस ढूंढती हैं। जब किसी मक्खी को रस मिल जाता है तो वह एक तरह का नाच करती है और दूसरी मक्खियों को उसका पता चल जाता है कि रस कहाँ पर है। वे रस से शहद बनाती हैं। छत्ता बनाने का काम भी इन्हीं का होता है और बच्चों को पालना भी। ये ना तो ये ना तो ये ना हो तो छत्ता न बने और न ही शहद इकट्ठा हो। शहद के बिना छत्ते की सारी मधुमक्खियां भूखी रह जाती हैं। नर मक्खी छत्ते के लिए कुछ खास काम नहीं करते, है ना। नर मक्खियों का कुछ काम नहीं होता, सारा काम मादा मक्खियों का ही होता है। ये सारी विशेषताएं हैं, एक एक विशेषता आप याद कर लीजिएगा। आरटीई एक्ट 2009, 6 से 14 वर्ष के बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान, ठीक है। चलिए, स्कूल से मधुमक्खी पालन तक, मधुमक्खी पालन के बारे में थोड़ा सी जानकारी यहाँ पर दी गई है। हमारे इलाके में बहुत सारे लीची के पेड़ हैं। लीची के फूल मधुमक्खियों को लुभाते हैं। सबसे पहला पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको लिखते जाइएगा। इसलिए यहाँ लोग मधुमक्खियों को पालकर शहद बनाने का काम करते हैं। मैंने सोचा कि क्यों ना मैं भी ये काम कर लूँ। तब मैंने गांव में मधुमक्खी पालने के एक सरकारी कोर्स में भाग लिया। कोर्स में भाग लेने वाले मैं अकेली लड़की थी। ट्रेनिंग पर मुझे पता चला कि अक्टूबर से दिसंबर तक का जो समय है वो मधुमक्खियों के अंडे देने का होता है। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि मधुमक्खियों के अंडे देने का समय कब होता है? अक्टूबर से दिसंबर। मधुमक्खी पालन शुरू करने का सबसे अच्छा समय यही होता है। ये था मधुमक्खी पालन से संबंधित। और देख लेते हैं, मधुमक्खियां की तरह चींटियां भी मिलजुल कर रहती हैं। सभी चींटियों का काम बटा होता है। रानी चींटी अंडे देती है, सिपाही चींटी बिल का ध्यान रखती है और काम करने वाली चींटियां भोजन ढूंढकर बिल तक लाती हैं। ये आपने देखा होगा, है ना, या ये सारी चीजें आपने देखी होंगी। दीमक और ततैया भी इसी तरह समूह में रहते हैं। तो समूह में रहने वाले जानवर भी पूछे जा सकते हैं आपसे कि कौन से ऐसे जानवर हैं जो समूह में रहते हैं। तो मधुमक्खी हो गई, चींटी हो गई, दीमक है, ततैया है, ये सारे झुंड में यानी कि समूह में रहते हैं। एक तरफ से आवाज आ गई थी, बटा बटाटा बड़ा बटाटा बड़ा पूरी साग।
तो गांधीधाम अहमदाबाद और वलसाड़ गुजरात में है। ये जगहों के नाम है गांधीधाम, अहमदाबाद और वलसाड़। ये तीन शहर हैं जो कि कहाँ पर है? गुजरात राज्य में। कोझिकोड केरल में है, एक शहर है कोझिकोड, ये कहाँ पर है? केरल में। बच्चों को नक्शे पर गुजरात और केरल दिखाने से उन्हें बताने समझाने आसी होगी कि यह सफर लंबा है। अच्छा, एक चीज़ और, आपसे मैप से संबंधित भी प्रश्न आते हैं, है ना, कौन कौन से राज्यों से कौन कौन से राज्यों की सीमाएं लगती हैं, इस तरह के प्रश्न भी आपसे CTET में पूछे जा सकते हैं। तो एक वीडियो में मैं आपको पूरा मैप पढ़ाऊंगा, ठीक है। मडगांव, अप्पा ने बताया कि हम गोवा राज्य में हैं, तो मडगांव कहां पर है? गोवा राज्य में। चलिए, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट थे, आगे बढ़ते हैं। और भी इंपॉर्टेंट फैक्ट यहां पर दिए गए हैं। देखिए, हमने उडुपी स्टेशन से जो गर्मा गर्म इडली वड़ा खरीदा था उसे खाया। वहां से हमने केले भी खरीद लिए, वैसे तो बहुत छोटे थे पर थे बड़े स्वादिष्ट। बाहर नज़ारा फिर बदल गया, हम हरे हरे खेत और बहुत सारे नारियल के पेड़ देख पा रहे थे। अम्मा ने बताया कि यहाँ चावल की खेती होती है, सब कुछ सब कुछ अलग दिखाई दे रहा है। यहाँ के गांव और यहाँ बने घर, जानते हो, यहाँ के लोगों का पहनावा भी अहमदाबाद के लोगों से अलग है। ज़्यादातर लोग सफ़ेद व क्रीम सफ़ेद व क्रीम रंग की सूती धोती और साड़ियाँ पहनते हैं। अहमदाबाद से हमारे साथ चले बहुत से लोग बीच के स्टेशन पर उतर गए, कुछ वहाँ पर चढ़ गए। तो ये बात केरल की हो रही है, यहाँ पर याद रखिएगा। गोवा से केरल तक रेल के रास्ते में 92 सुरंग पड़ती हैं, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद कर, याद कर लीजिए। 92 सुरंग हैं, 200 पुल पड़ते हैं गोवा से केरल तक, ठीक है। आगे है, विभिन्न राज्यों की भाषा, पहनावे, भोजन और भूभागों के बारे में जानकारी इकट्ठी करने में बच्चों की मदद की जा सकती है। मलयालम में वलियम्मा कहते हैं माँ की बड़ी बहन को, ठीक है, और अमुमा अपनी माँ को कहते हैं। तो मलयालम एक लैंग्वेज है जिसमें माँ की बड़ी बहन यानी कि मौसी को मलयालम में वलियम्मा कहते हैं और अपनी माँ की माँ को यानी कि नानी को अम्मुमा कहते हैं। कर्णम मल्लेश्वरी के बारे में भी काफ़ी सारे फैक्ट पूछे गए हैं। कौन है? भरोत्तोलक हैं, ठीक है, वेट लिफ्टर हैं कर्णम मल्लेश्वरी, एक वेट लिफ्टर हैं, आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं। इनके पापा पुलिस में हवलदार हैं। जब ये बारह साल की थी तभी से वजन उठाने का अभ्यास करने लगी थी। अब एक एक बार में 130 किलोग्राम तक वजन उठा लेती हैं। कर्णम ने भारत के बाहर 29 मेडल जीते हैं। उनकी चार बहनें भी रोज वजन उठाने का अभ्यास करती हैं, ठीक है। तो कर्णम मल्लेश्वरी कौन है? वेट लिफ्टर हैं, आंध्र प्रदेश की हैं, 130 किलोग्राम वजन उठा लेती हैं। इनका सबसे बड़ी उपलब्धि क्या है वो नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे आप लोग।
उत्तराखंड में पहाड़ों के बीच एक ऐसी जगह है जहाँ फूल ही फूल होते हैं। फूलों की घाटी की बात की जा रही है तो पूछ लिया जाएगा फूलों की घाटी कहाँ पर है, कहाँ पर है? तो फूलों की घाटी है उत्तराखंड में। ठीक है, आगे चलते हैं। ये मधुबनी पेंटिंग से संबंधित एक प्रश्न काफी ज्यादा पूछा जाता है। मधुबनी पेंटिंग बहुत पुरानी एक चित्रकला है। इस चित्रकला का नाम मधुबनी क्यों पड़ा? क्योंकि बिहार में मधुबनी नाम का एक जिला है। त्योहारों और खुशी के मौके पर वहां घर की दीवारों पर आंगन में इस तरह के चित्र बनाए जाते हैं। यह चित्र पिसे हुए चावल के घोल के रंग में मिलाकर बनाए जाते हैं। ये रंग भी खास तरह के होते हैं। इन्हें बनाने के लिए नील, हल्दी, फूल के पेड़ों के रंग आदि का इस्तेमाल किया जाता है, है ना। इसमें इंसान बनाते हैं लोग, जानवर बनाते हैं, पेड़, फूल, पक्षी, मछलियां, इस तरह की चीजें लोग इस पेंटिंग में बनाते हैं। किससे बनाई जाती है? मधुबनी पेंटिंग है। क्यों मधुबनी है? क्योंकि बिहार में एक राज्य है, एक जिला है जिसका नाम है मधुबनी। किस चीज़ से पेंटिंग बनाई जाती है? तो चावल के घोल से ये पेंटिंग बनाई जाती है, जिसमें काफ़ी सारी चीज़ें डाली जाती हैं, नील, हल्दी, फूल के पेड़ के रंग। ठीक है, याद रखिएगा। बहुत से फूल, फूलों जैसे गुलदावरी, जीनिया से रंग भी बनाए जाते हैं। इन रंगों से कपड़े भी रंगे जाते हैं। तो हमारे जो कपड़े होते हैं वो किन रंगों से रंगे जाते हैं? फूलों से। कौन कौन से फूल? गुलदावरी का फूल और जीनिया का फूल। गुलदावरी और जीनिया के फूलों के जो रंग निकाले जाते हैं उससे कपड़े भी रंगे जाते हैं। और इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको कुछ चीजें और बता देता हूं। उत्तर प्रदेश में रहने वाली फिरोजा नीलिमा को कचनार के फूलों की सब्जी बहुत पसंद है। तो कचनार के फूलों की सब्जी कहां पर बनती है? उत्तर प्रदेश में। कचनार के फूलों की सब्जी उत्तर प्रदेश में बनती है। केरल की यामिनी अपनी अम्मा से केले के फूलों की सब्जी बनाने की फरमाइश करती है। तो केले के फूलों की सब्जी कहां पर बनती है? केरल में। सहजन के फूलों के पकौड़े बहुत पसंद है। तो सहजन के फूलों के पकौड़े कहां पर बनते हैं? महाराष्ट्र में। कहां पर बनते हैं? महाराष्ट्र में। आगे चलते हैं, चलिए लिखते जाइएगा सारी चीजें, ठीक है। फिर आपको ये चीज सारी चीजें याद भी करनी है। शीशी खुलने पर खुशबू का मजा लिया है, तो इत्र की बात यहां पर हो रही है। इत्र की छोटी सी शीशी बहुत सारे फूलों की बनी होती है। उत्तर प्रदेश का जो कन्नौज जिला है इत्र के लिए मशहूर है। ठीक है, जो सेंट आप बोलते हैं, परफ्यूम, उसको हिंदी में इत्र बोलते हैं और इत्र के लिए उत्तर प्रदेश का कन्नौज जिला मशहूर है। यहाँ पास के इलाकों में ट्रकों से भरकर फूल आते हैं, फिर उनके इत्र, गुलाब जल और केवड़ा तैयार किया जाता है। कन्नौज में इस तरह के काम में हजारों लोग लगे रहते हैं। गुलाब जल और ग्लिसरीन बराबर मात्रा में मिलाकर शीशी में भर लो, इसमें कुछ बूंद बूंदें नींबू की डालो। इसके इस्तेमाल से सर्दी में त्वचा नहीं फटती। तो आप जो सर्दियां होती हैं उसमें क्रीम लगाते हैं, तो क्रीम से अच्छा क्या है, ग्लिसरीन में गुलाब जल मिलाओ और नींबू की कुछ बूंदें डालकर अपने शरीर पर लगाओ, इससे क्या है, त्वचा नहीं फटती है।
बच्चों को नक्शे में उत्तर प्रदेश, केरल, महाराष्ट्र ढूँढने को कहें, बच्चों को बताएँ कि इत्र फूलों की शुद्ध अर्क होता है। यानी कि जो इत्र है वो क्या होता है, उसकी डेफिनेशन क्या है कि फूलों का शुद्ध अर्क। अध्यापक के लिए सोहना गाँव हरियाणा में है, है ना, ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। बच्चों को नक्शे में हरियाणा गाँव ढूँढने को बोलें और, और लाया जा सकता है। सोहना गाँव के अधिकतर घर बने रहते हैं। आसपास आसानी से मिलने वाली चीज़ों से इस्तेमाल हुई हैं। आसपास मिलने वाली चीज़ों के इस्तेमाल पर अच्छा, जैसे हरियाणा में एक गांव है सोहना, सोहना गांव में जो घर बने रहते हैं वो आसपास की चीज़ें जो मिलने वाली, जो एक तरह से आप बोल सकते हैं कि वेस्ट मटेरियल, तो आसपास का जो वेस्ट मटेरियल होता है उससे वो लोग घर बनाते हैं, ठीक है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वेस्ट मटेरियल से बनने वाले घर कहाँ पर हैं, तो हरियाणा के सोहना गांव में। कर्नाटक के बेलनविका गांव में रहता हूँ, मेरे अप्पा किसान हैं, जुलाई का महीना है, हर बार की तरह इस बार भी अप्पा प्याज की फसल उगाने की तैयारी करते हैं, तैयारी में हैं। खेती करने के लिए अप्पा को कितने सारे कर, काम करने पड़ते हैं। जब ज़रूरत पड़ती है तो अप्पा मुझे अपने साथ खेत में ले जाते हैं। पिछले कुछ दिनों में अप्पा ने खुटी की मदद से खेत की मिट्टी को नरम किया है। तो इस बोल सकते हैं आप, ये है ना, ये इस तरह का, इसको खुटी कहते हैं, जिससे खेत की मिट्टी को नरम किया जाता है, ठीक है। प्याज की फसल कर्नाटक में होती है और किस महीने में, जुलाई के महीने में, लिख लीजिए, है ना। जैसे अगर मैं जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ तो वीडियो का जो स्पीड है उसको कम कर सकते हैं आप, जिसको लग रहा है मैं धीरे धीरे बोल रहा हूँ वो वीडियो की स्पीड बढ़ा सकते हैं। अप्पा इस बार भी खेत में प्याज के बीज बोएंगे, बैल कूरीगे को खींचते हुए खींचते जाएंगे और अप्पा पीछे पीछे से बीज डालते जाएंगे, ठीक है। माने इलगे की मदद से प्याज को पौधे से अलग कर दिया। तो प्याज को पौधे से अलग करने के लिए एक इलगे का प्रयोग किया जाता है, होगा कोई हथियार औजार होगा इनका, ठीक है। इसका नाम है इलगे, जिसको प्याज से, प्याज को पौधे से अलग किया जाता है। कलचड़ी और कौवा, कुछ विशेषताएं हैं कलचड़ी और कौवा की। इंडियन रेबिन यानी कि कलचड़ी, कलचड़ी को इंडियन रेबिन भी कहते हैं। सबसे पहला अंडे देती है। दूसरा पॉइंट, मैंने दूसरे दूरबीन से घोंसले में देखा, घोंसले, घोंसला घास से बना हुआ है जिसके ऊपर नाजुक टहनी, जड़, ऊन, बाल, रुई सब बिछा हुआ है। कलचड़ी का घोंसला ऐसा ही होता है। आखिर उसके बच्चों को आरामदायक घर और बिस्तर चाहिए ना। कलचड़ी कोए जैसी नहीं है, कोए को घोंसले में लोहे के तार और लकड़ी की शाखाएं जैसी चीज़ों की जरूरत पड़ती है। कलचड़ी के घोंसले में एक बच्चा भी देखा। अच्छा, यहाँ पर ये बात बोली गई है कि जो कलचड़ी का घोंसला है वो नरम होता है, कोए का जो घोंसला है वो कठोर होता है, उसमें लोहे के तार वगैरह लगे रहते हैं। लेकिन कलचड़ी का जो घोंसला होता है उसमें नाजुक चीज़ें लगी रहती हैं, जैसे नाजुक टहनी है, ऊन, बाल, रुई, इस तरह की चीज़ें, ठीक है।
गिजुभाई बधेका, गिजुभाई बधेका के बारे में काफी ज्यादा पूछा जाता है। गुजरात के हैं, किस्से कहानियां पत्र लिखते थे ये। उनके द्वारा लिखे हुए पत्र के आसपास पक्षियों के बारे में बताया गया है। इस पत्र को पढ़ने पर बच्चों को अपने आसपास के पक्षियों को देखने के लिए प्रोत्साहन, प्रोत्साहित करें और चर्चा करें। तो गिजुभाई बधेका कहाँ के थे? गुजरात के थे। क्या करते थे? मजेदार किस्से कहानियां और पत्र लिखते थे। ये भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, कोयल और वसंत गौरी। कुछ विशेषताएं और हैं कोयल के बारे में। कोयल बहुत मीठा गाती है, ये सबको पता है। वह अपना घोंसला बनाती नहीं है, वह कौए के घोंसले में अंडे देती है। कौवा अपने अंडों के साथ कोयल के अंडों को भी सेता है। तो ये कोयल की सबसे बड़ी विशेषता है कि वो खुद से घर नहीं बनाती है, खुद से घोंसला नहीं बनाती है। कौवा घोंसला इसका बनाता है और वो कौए के घोंसले में ही अंडे दे देती है और कौवा भी अपने अंडों के साथ इसके अंडों को सेता रहता है। लटकता हुआ घोंसला, डाल से घोंसला लटका हुआ है। पक्षियों में भी कितना अंतर है। कौवा पेड़ की ऊंची डाल पर घोंसला बनाता है, जबकि फाख्ता कैक्टस के कांटों के बीच या मेहंदी की मेड़ में। गौरैया आमतौर पर घर के आसपास दिखाई देती है, वह कहीं भी घोंसला बना लेती है, अलमारी के ऊपर या फिर आईने के पीछे। तो देखिए चार पांच लाइन है और चार पांच लाइनों में काफी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए। सबसे पहले तो कुछ पक्षियों के बारे में बोल देता हूं। जैसे कौवा पेड़ की ऊंची डाल पर घोंसला बनाता है। जैसे कौवा का घोंसला आप देखोगे कभी भी तो पेड़ की सबसे ऊपरी डाल पर होगा। गिद्ध का या फिर बाज का या फिर कौए का, तो ये पूछा जाता है कि पेड़ की सबसे ऊपरी डाल पर घोंसला कौन बनाता है, तो गिद्ध, बाज वगैरह या फिर कौवा, ठीक है। और फाख्ता पक्षी है, फाख्ता पक्षी वो कैक्टस के कांटों के बीच में अपना घोंसला बनाता है। एक फाख्ता पक्षी है जो कैक्टस के कांटों के बीच में अपना घोंसला, कैक्टस का जो पौधा होता है उसमें कांटे होते हैं, कांटों के बीच में अपना घोंसला बनाता है, या फिर मेहंदी की मेड़ में। गौरैया है, गौरैया आमतौर पर घर में या फिर आसपास होती है, वह अलमारी वगैरह के ऊपर अपना घोंसला बनाती है, ठीक है। और ठीक है, याद रखेंगे वसंत गौरी लटकता हुआ घोंसला बनाती है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट आप याद कर लीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दर्जन चिड़िया, तो यहाँ पर इसके बारे में बोला गया है, देख लेते हैं क्या इंपॉर्टेंट है। तो पुराने मकान या फिर खंडरों में कबूतर अपना घोंसला बनाते हैं। वसंत गौरी जो गर्मियों में टुक टुक करते हैं, पेड़ के तने में गहरा छेद बनाकर उसमें अंडे रखते हैं। तो वसंत गौरी की अगर बात करें तो पेड़ के तने में गहरा छेद बनाकर ये उसमें अंडे रखते हैं।
दर्जन चिड़िया की अगर बात करें तो नुकीली चोंच से पत्तों को सी लेती है ये, वही जो मैंने आपसे प्रश्न पहले पूछा था, उसके बीच में बनी थैली के अंडों को देने के लिए तैयार करती है, यही उसका घोंसला है। ठीक है, ये दर्जन चिड़िया है जो कि सिल सिल कर अपना घोंसला बनाती है। शक्कर खोरा किसी पेड़ या झाड़ी की डाली पर अपना लटकता हुआ घोंसला बनाते हैं। तो लटकता हुआ घोंसला की अगर बात करें तो कौन है? शक्कर खोरा। उसी शाम हमने एक डाल पर से लटकता हुआ घोंसला, खोरा का घोंसला देखा। और ये जो शक्कर खोरा का लटकता हुआ घोंसला है, ये किन किन चीज़ों से बनता है? घोंसले में बाल होते हैं, बारीक घास होती है, पतली टहनियाँ होती हैं, सूखे पत्ते, रुई, पेड़ की छाल के टुकड़े या फिर कपड़ों के चीथड़े, है ना। तो इन सबसे बनता है शक्कर खोरा का लटकता हुआ घोंसला। ठीक है, ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको पता चल गए। कबूतर का पता चल गया, दर्जन चिड़िया का पता चल गया, शक्कर खोरा का आपको पता चल गया। वीवर पक्षी, एक और पक्षी होता है वीवर पक्षी जिसका नाम है। अब इसके बारे में जान लेते हैं। मैंने दूरबीन से देखा, उस घोंसले में एक भी बच्चा नहीं था। घोंसले की तरफ छोटा सा छेद था, वहीं बच्चा बैठा था, अपनी माँ और खाने का इंतजार कर रहा था। क्या तुम वीवर पक्षी के बारे में जानते हो? अच्छा, यहाँ से है। सभी नर वीवर पक्षी, सभी नर वीवर पक्षी अपने अपने घोंसले बनाते हैं। मादा वीवर उन सभी घोंसलों को देखती है, उसमें से जो अच्छा लगता है वो उसमें ही अंडे देती है। यानी कि वीवर पक्षी के पास क्या है, चॉइसेस होती हैं। वीवर पक्षी बहुत सारे घोंसला बनाता है। जो मादा वीवर पक्षी है वो उन सभी घोंसलों को टेस्ट करती है, जो भी अच्छा होता है उसमें अपने अंडे दे देती है। ठीक है, ये वीवर पक्षी के बारे में। ये दांतों के बारे में भी काफी सारे फैक्ट पूछे जाते हैं। गाय के आगे के दांत छोटे होते हैं, याद रखना, गाय के आगे के दांत छोटे होते हैं। पत्तों को काटने के लिए, घास चबाने के लिए पीछे के चपटे और बड़े दांत होते हैं। गाय के जो आगे के दांत छोटे होते हैं, लेकिन घास वगैरह को चबाने के लिए पीछे वाले चपटे दांत होते हैं। बिल्ली के दांत कैसे होते हैं? नुकीले होते हैं, जो मांस फाड़ने और काटने के काम आते हैं। सांप के दांत होते तो नुकीले हैं, पर वह अपने शिकार को चबाकर नहीं बल्कि चबाकर बल्कि पूरा निगल जाता है। ठीक है, सांप के दो दांत होते हैं आगे, लेकिन वो कुछ करता नहीं है उनसे। क्या करता है? अपने शिकार को केवल निगल जाता है। गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं, दांतों को काटने और कुतरने के कारण इनके दांत घिसते रहते हैं। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। गिलहरी के जो दांत है वो हमेशा आपको बढ़ते हुए दिखाई देंगे और दांत से वो काटती रहती है, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कुतरती रहती है, इसीलिए उसके दांत घिसते रहते हैं। आगे बढ़ते हैं। कर्नाटक का हुलगुंडी गांव है। पानी की पिछले तीन में बारिश की कमी, वहां सूखा पड़ गया है। पता नहीं था ना खेती ना पीने के लिए ना ही जानवरों के लिए। गांव की पंचायत परेशान थी। अच्छा, इसमें मैं आपको बता देता हूँ सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है।
यहाँ पर एक पंचायत है जिसमें बड़ों के साथ साथ बच्चे भी हैं और इस पंचायत का नाम है भीमा संघ। भीमा संघ नाम एक पंचायत है, नामक एक पंचायत है जो कि कर्नाटक के हुलगुंडी गांव की है। वहां पर क्या है, पानी बचाने के लिए ये पंचायत बनाई गई है जिसमें बच्चे और बड़े दोनों शामिल हैं। कहाँ की है? कर्नाटक की। चलिए, अच्छा ये भी पूछा जाता है बहुत। अच्छा ये मैं आपको एक अलग से वीडियो बना दूंगा छोटा सा कि कौन सी सब्जियों की जड़ें हैं, है ना, जड़ कौन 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 सी सब्जियां जड़ में आती हैं, कौन कौन सी तने में आती हैं, है ना, ये सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा। बरगद के पेड़ की लटकन जिस पर अब्दुल, अच्छा बरगद के पेड़ में जो लटकनें होती हैं उसके बारे में बताई गई है। और बढ़ते बढ़ते ज़मीन के अंदर चली जाती हैं। ये जो लटकन है वो बढ़ते बढ़ते ज़मीन के अंदर ही चली जाती हैं। ये मजबूत खंभों की तरह पेड़ को सहारा देती हैं। दूसरे पेड़ों की तरह ज़मीन के अंदर भी बरगद की जड़ें होती हैं। पेड़ काट पेड़ काटने के खिलाफ कानून, तो ये कानून कानून बनाया गया है कि पेड़ कोई नहीं काट सकता, केवल इतना ही है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। एक इंपॉर्टेंट यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट है आपके लिए जिसमें बोला गया है रेगिस्तानी ओक के बारे में। रेगिस्तानी ओक, ऑस्ट्रेलिया में एक पेड़ पाया जाता है जिसका नाम है रेगिस्तानी ओक। इसकी ऊंचाई तुम्हारी क्लास की दीवारों के लगभग होती है। पत्तियां बहुत कम होती हैं। अंदाजा लगाओ इसमें जड़ें जमीन की कितनी गहरी तक जा सकती हैं। तीस पेड़ जमीन की लाइन से लिटा दिए जाएं, उस लंबाई तक जमीन में गहरी जाती हैं पेड़ की जड़ें जब तक कि पानी तक ना पहुंच जाएं। यह पानी पेड़ के तने में जमा होता रहता है। उस इलाके में रहने वाले लोग ये बात जानते हैं। जब कभी इस इलाके में पानी नहीं होता है तो वहाँ के लोग इसके तने के अंदर पतला पाइप डालकर पानी निकाल लेते हैं। तो रेगिस्तानी ओक की बात हो रही है। रेगिस्तानी एक पौधा है, पेड़ है जो कि ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, याद रखेंगे। इसकी जड़ें काफी ज्यादा गहरी होती हैं और इसकी जड़ों में काफी सारा पानी होता है। जब किसी इलाके में पानी की किल्लत या फिर पानी की कमी पड़ जाती है तो वहां के जो लोग हैं इनकी जो जड़ें हैं उसमें पाइप डालकर पानी निकाल लेते हैं। ठीक है, तो ये रेगिस्तानी हो गए कहां पर? ऑस्ट्रेलिया में। विश्व पर्यावरण दिवस पर पौधे लगाने के लिए प्रेरित करें। कब है विश्व पर्यावरण दिवस? कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। बिहू का त्योहार, एक बिहू त्योहार है बिहू का। आज बिहू का त्योहार जो मनाया जा रहा है, चावल की नई फसल कटी है। अच्छा, कब मनाया जाता है? जब चावल की नई फसल कटती है तो बिहू का त्योहार मनाया जाता है, याद रखेंगे। और देख लेते हैं क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट है।
रात के भोज से पहले घास और बांस से भेला घर तैयार किया जाता है। देखिए ये है, रात का जो भी भोजन है उससे पहले एक भेला घर तैयार किया जाता है बांस वगैरह से, ठीक है, और घास से। और उरुका कहते हैं शायद इसको, उरुका, ठीक है, याद रखेंगे इस त्यौहार को उरुका भी कहते हैं। जब ये भेला घर बनाया जाता है और इस भेला घर को बनाने के बाद ही भोजन किया जाता है, उसको जब सब लोग एक साथ खाना खाते हैं उस चीज़ को उरुका कहते हैं, ठीक है। माघ बिहू, यानी कि माघ के महीने में ये बिहू का त्यौहार आता है, चौदह और पंद्रह जनवरी। असमिया कैलेंडर में दसवें महीने माघ की प्रथमा और द्वितीय तिथि को मनाया जाता है। पहले दिन को उरुका कहते हैं। अच्छा, उरुका इसके पहले दिन को कहते हैं, याद रखेंगे। इसका जो पहला दिन होता है बिहू त्यौहार का, इसको उरुका कहते हैं। इस दिन अस्थाई शेड यानी कि छप्पर बनाते हैं लोग, जिसे भेलाघर कहते हैं, और सामूहिक भोज का आयोजन किया जाता है। बोरा असम में खाए जाने वाले चावलों की एक किस्म है, तो ये भी आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। बोरा एक चावल की किस्म है जो असम में खाई जाती है, जो पकने के बाद चिपचिपे हो जाते हैं। बच्चों को नक्शे में असम ढूंढने के लिए कहें। इससे हमें पता चला कि असम का एक त्यौहार है बिहू, जो कि जनवरी में मनाया जाता है, और इस दिन चावल की फसल कटती है जब ये मनाया जाता है। इस दिन क्या है, लोग भेला घर बनाते हैं और उसके बाद भोजन करते हैं। इस त्यौहार के पहले दिन को उरुका कहते हैं, ये चीज़ आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। बच्चों का हक मिड डे मील, तो मिड डे मील से संबंधित है। भरपेट खाना नहीं मिलता, इसमें से कई बच्चों को स्कूल कुछ खाए जाते हैं। खाली पेट होने के कारण बच्चों में पढ़ाई से ठीक से मन नहीं लगता। कुछ साल पहले हमारे देश में सबसे अदालत ने बहुत बड़ा फैसला लिया है। प्रारंभिक शिक्षा यानी कि एक से कक्षा एक से कक्षा आठ तक के स्कूलों में सभी बच्चों को पका हुआ गर्म खाना मिलना ही चाहिए, ये बच्चों का अधिकार है। तेलंगाना राज्य के पोचमपल्ली कस्बे के पास है, या ज़्यादातर परिवार बुनकर हैं। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ये भी है कि तेलंगाना राज्य का एक पोचमपल्ली कस्बा है, तेलंगाना राज्य का पोचमपल्ली कस्बा है, यहाँ पर ज़्यादातर जो लोग हैं वो बुनकर होते हैं, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। रेशम का धागा हो या फिर रेशमी कपड़ों, साड़ियों या सूटों कपड़े बुने जाते हैं, यहाँ पर इसके बारे में है। करघे में कई सुइयां होती हैं, करघा होता है उसमें कई सारी सुइयां होती हैं, डिजाइन के हिसाब से सुइयों का नंबर घटता बढ़ता है। कारीगर चमकदार रंगों की बहुत बहुत सुंदर पोचमपल्ली साड़ियां बनाते हैं। इन कारीगरों ने अपनी कला से इस इलाके का नाम दुनिया भर में मशहूर कर दिया है। चलिए याद रखेंगे, बुनकर होते हैं, पोचमपल्ली जिला है, कस्बा है, सॉरी पोचमपल्ली कस्बा है तेलंगाना राज्य का, ठीक है। तो साड़ियों के लिए, बुनकरों के लिए प्रसिद्ध है। देखते हैं आगे।
ये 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 फैक्ट भी आपका आया था, देखिए ऊपर उड़ रहा था, प्लेन की बात हो रही है। इससे पहले कुछ समय तक तो नीचे रेत ही रेत दिखाई दी थी, पर रेत का रंग बदलता रहा, कभी सफेद, कभी भूरा, तो कभी पीला, लाल या फिर काला। कभी कभी उन्हें रेत के पहाड़ भी दिखाई दिए, फिर नीचे जमीन दिखाई देनी बंद हो गई। शांता बोली, इन्हें रेत के टीले भी कहते हैं। शशि ने आगे कहा, तो रेत के टीले पूछा गया था ना कि रेत के टीले कहाँ होते हैं, वो है ये। मैंने तो केवल समुद्र किनारे ही रेत देखी है, माल मालू बोल पड़ी। अभी आपको यहां पर पता चलेगा। मलयालम में चिट्टन पिता का छोटा भाई। अच्छा ये ये फैक्ट दूसरा है। अच्छा मैं आपको बता देता हूँ, देखिए ये बोला गया था, दुबई की बात हो रही है यहाँ पर। दुबई में जो जब प्लेन उड़ता है तो ऊपर से जो रेत है वो नीचे कभी पीली, कभी लाल, कभी काली, कभी सफ़ेद, इस तरह की दिखाई देती है और रेत के टीले भी वहीं पर पाए जाते हैं। ठीक है, और यहाँ पर फिर आगे इंपॉर्टेंट फैक्ट ये दिया गया दिया गया है कि मलयालम में चिट्टन पिता के छोटे भाई को कहते हैं, यानी कि चाचा को चिट्टन कहते हैं। पिता के छोटे भाई की पत्नी यानी कि चाची को कुंजुम्मा कुंजम्मा कहते हैं। पोचमपल्ली की तरह भारत के कई इलाकों में कुछ खास चीज़ें बनाई जाती हैं। इन ये इलाके भी मशहूर हो गए इन चीज़ों से, जैसे कुल्लू की शॉल, मधुबनी पेंटिंग बिहार की, असम की सिल्क, कश्मीर की कढ़ाई, है ना। तो ये सारी चीज़ें फेमस हैं। अच्छा, इसका इसमें पॉइंट आगे भी दिया गया है, जैसे देखिए शशि ने मालू को अबू धाबी में चलने वाले नोट और सिक्के भी दिखाए। शांता ने बताया कि वहाँ अलग तरह के रुपए होते हैं जिन्हें दिरहम कहते हैं। अबू धाबी में कौन सी करेंसी चलती है? दिरहम। वहाँ उन पर वहाँ की अरबी भाषा में कुछ लिखा होता है। उन्होंने अपने घर और आसपास की जगहों पर तस्वीरें भी दिखाई। अबू धाबी में तो सिर्फ खजूर के ही पेड़ दिखाई देते हैं, क्योंकि वहीं एक पेड़ है जो वहाँ उग सकता है। अबू धाबी जो जगह है वहाँ पर केवल खजूर के पेड़ दिखाई देते हैं। वहाँ पर जो मुद्रा चलती है उसका नाम दिरहम है। ये बस इतना याद रखिएगा। मैं हूँ कुट्टन, केरल में रहता हूँ। मेरे गांव आंगन में मसालों का बगीचा है। तो सबसे ज़्यादा मसाले कहाँ पर पाए जाते हैं? केरल में, जिसमें तेज पत्ता, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, काली मिर्च ज़्यादातर उगती हैं। ठीक है, तेज पत्ता, छोटी इलायची, बड़ी इलायची और काली मिर्च ज़्यादातर केरल में पाई जाती हैं। चलिए यहाँ पर दोस्तों class 3rd, class 4th की एनसीईआरटी की जो ईवीएस है वो भी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इससे आगे बढ़ेंगे क्लास 5th की ओर। अगर क्लास 4th में आपको कोई भी फैक्ट छूट गया हो, अगर आपको लगता है क्लास 4th में ये चीज़ भी है, तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ठीक है, अब हम बढ़ रहे हैं क्लास 5th की ओर। चलिए देख लेते हैं क्लास 5th में कौन कौन से इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं।
बहुत साल पहले एक वैज्ञानिकों ने इस तरह के प्रयोग किए थे, नतीजों पहुँच के चींटियां चलते समय जिन, अच्छा यहाँ पर बोला गया है कि चींटियां चलते समय जमीन पर कुछ ऐसा छोड़ती हैं जिसे सूंघकर पीछे आने वाली चींटियों को रास्ता मिल जाता है। जैसे चींटियां चल रही हैं, अब बीच में आप कुछ भी ऐसे कर दोगे ना ड्रॉ, तो चींटियां रास्ता भूल जाती हैं, आपने देखा होगा चींटी रास्ता भूल जाएगी, थोड़ा रास्ता इधर उधर घूमेगी या फिर वापस लौट जाएगी या फिर आगे भी जा सकती है। तो ये बोला गया है वैज्ञानिकों ने कि चींटियां जमीन पर चलते समय कुछ छोड़ती जाती हैं जिससे पीछे वाली चींटियों को रास्ता मिलता जाता है। मच्छर तुम्हारे शरीर पर गंध, खासकर पैरों के तलवे की और तुम्हारे शरीर की गर्मी से ढूंढ लेते हैं। बोला जाता है कि मच्छर हम हमको क्यों ढूंढ लेते हैं, सबसे ज़्यादा हमारे कान पर क्यों आते हैं, कान पर आकर शोर क्यों मचाते हैं। हो सकता है कान में जो गंदगी होती है, मैल भरा होता है, उसकी वजह से, है ना। तो हमारे शरीर की जो गंध है वो पैरों के तलवे की जो गंध है या फिर शरीर की जो गर्मी है उससे हमें मच्छर ढूंढ लेते हैं। सड़कों पर कुत्तों की अपनी जगह बटी होती है। एक कुत्ता दूसरे कुत्ते के मलमूत्र की गंध जान लेता है कि उसके इलाके में बाहर का कुत्ता आ गया है। तो ये कुत्तों का सिस्टम है, ठीक है। मैं रेशम का कीड़ा हूं, मैं अपनी मादा को उसकी गंध से कई किलोमीटर दूर से पहचान लेता हूं। तो ये रेशम का कीड़ा है, ठीक है। मादा रेशम के कीड़े को कई किलोमीटर दूर से पहचान लेता है उसकी गंध से। आगे बढ़ते हैं, चील, बाज और गिद्ध जैसे पक्षी चार गुना देख सकते हैं, यानी कि चील, बाज और गिद्ध ये जो पक्षी हैं वो हमसे चार गुना ज्यादा देख पाते हैं। जो चीज हमें दो मीटर की दूरी से दिखाई पड़ती है वही चीज ये पक्षी आठ मीटर की दूरी से देख सकते हैं। तो बल मतलब वही बात होगी, हमसे चार गुना ज्यादा देख सकते हैं। दिन में जागने वाले कुछ जानवर कुछ रंग देख पाते हैं, रात में जागने वाले जानवर हर चीज को सफेद और काली ही देख पाते हैं। तो ये भी जानवरों से इंपॉर्टेंट एक फैक्ट है कि रात में जो जागने वाले जानवर होते हैं वो केवल चीज़ों को ब्लैक या फिर वाइट ही देख सकते हैं, और जो दिन में है वो कुछ रंग ही देख सकते हैं। इंसान के बराबर शायद हो सकता है कि वो इंसान के बराबर जितने भी रंग है वो नहीं देख पाते हों। पक्षियों के कान दिखाई नहीं देते, उनके बाहरी कान छोटे छोटे छेद होते हैं जो उनके पंखों से ढके रहते हैं। ये तो हमने पहले पढ़ लिया। सांप भी कुछ ऐसा ही सुन पाता है, उसके बाहरी कान नहीं होते, सांप के बाहरी कान नहीं होते, जमीन पर हुए कंपन से ही वो सुन पाता है। तो ये सांप की विशेषता है, ठीक है। तो काफी सारी विशेषताएं हमने पढ़ ली। पक्षियां जैसे चील, बाज, गिद्ध चार गुना ज्यादा देख सक, देख सकते हैं हमसे। जो जानवर होते हैं वो उनको कुछ रंग ही दिन में दिखाई देते हैं, और जो रात में जो जानवर जागते हैं उनको ब्लैक एंड व्हाइट ही दिखाई देता है। और सांप की ये वो विशेषता है कि कान नहीं होते उसके, बाहरी कान नहीं होते, जमीन पर जो कंपन होता है उससे वो समझ लेता है, उससे सुन पाता है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। लंगूर पास आती मुसीबत, जैसे शेर चीता को देखकर वह खास आवाज निकालते हैं, निकालकर अपने साथियों को संदेश देता है। इस काम के लिए पक्षी भी खास आवाजें निकालते हैं। तो आपने देखा होगा जंगल में लंगूर वगैरह है या फिर जो पक्षी हैं, जब कोई मुसीबत आती है तो एक खास तरह की वो आवाज़ निकालते हैं, ठीक है, जिससे वो अपने साथियों को बुला सकें, बता सकें। कुछ पक्षी अलग अलग खतरों के लिए अलग अलग आवाज़ें निकालते हैं, जैसे उड़कर आने वाले दुश्मन के लिए अलग अलग तरह की आवाज़, जमीन पर चलकर आने वाले दुश्मन के लिए किसी दूसरी तरह की आवाज़। तो पक्षियों में, सॉरी जानवरों में, पक्षियों में ये भी विशेषता होती है कि उनका कोई खतरा अगर ऊपर से उड़ के आ रहा है तो अलग आवाज़ निकालेंगे, नीचे से चल के आ रहा है तो अलग आवाज़ निकालेंगे। मछलियां खतरे की चेतावनी एक दूसरे को बिजली तरंगों से देती हैं, ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप याद रख याद कर लीजिए, एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। जब खतरा होता है मछलियों पर, मछलियों को जब भी खतरा लगता है तो वो क्या है, एक दूसरे को जो चेतावनी देती हैं वो बिजली तरंगों से देती हैं, लाइट वेव से, ठीक है। कुछ जानवर तूफान या भूकंप आने से पहले अजीब हरकतें करने लगते हैं। जो लोग जंगल में रहते हैं जानवरों के इस व्यवहार को समझ जाते हैं और जान लेते हैं कि भूकंप आने वाला है, कुछ अनहोनी होने वाली है। तो ये सारी चीज़ें बहुत, ये घटना बहुत बार हुई है कि जैसे कुछ भूकंप आने वाला है या फिर कुछ भी बाढ़ आने वाली है तो जानवर क्या है, अलग तरह से आवाज़ निकालते हैं। जब वो आवाज़ निकालते हैं तो वहाँ कर वहाँ के जो स्थानीय इलाके के लोग हैं वो समझ जाते हैं कि कोई खतरा है और वो क्या करते हैं, उस जगह को खाली कर देते हैं। जैसे 2004 में दिसंबर में सुनामी आई थी, है ना। जब सुनामी आई थी तो जानवरों में कई चेतावनी भरी आवाज़ों को अंडमान की एक खास आदिवासी जाति समझ गई थी। जैसे अंडमान निकोबार जो द्वीप समूह है वहां पर आदिवासी रहते थे। 2004 में वहां पर सुनामी आई थी तो जो वहां के जो आदिवासी थे वो समझ गए थे, क्योंकि जानवर अलग तरह की आवाज़ निकाल रहे थे तो वो लोग समझ गए थे, ठीक है। तो उन्होंने क्या है, वो इलाका पूरा खाली कर दिया। चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। एक जानवर है स्लॉथ, ये भी बहुत पूछा जाता है, भालू जैसा दिखता है लेकिन ये भालू नहीं होता। सत्रह घंटे पेड़ से उल्टर उल्टे सिर लटकाकर मस्ती से सोता है। चौबीस में से सत्रह घंटे उल्टा लटक कर सोता है ये। ये जिस पेड़ पर रहता है उसके पत्ते खाता रहता है, इसलिए इसे कहीं और जाने की जरूरत भी नहीं पड़ती है। जब ये पेड़ के सारे पत्ते खा लेता है तो पास पर जो पास में जो पेड़ होता है उस पर चला जाता है। चालीस वर्ष के अपने पूरे जीवन काल में ये मुश्किल से आठ पेड़ों पर ही घूमने की तकलीफ उठाते हैं, यानी कि बहुत ही लेजी जानवर है ये स्लॉथ, ठीक है। सप्ताह में एक बार नीचे उतरता है केवल शौच करने के लिए, एकदम मस्त जानवर है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
बाघ के बारे में थोड़ा सा बाघ के बारे में बता देता हूं मैं। अंधेरे में हमसे छह गुना बेहतर देख सकता है बाघ, ठीक है, इंसानों से छह गुना बेहतर अंधेरे में ये देख सकता है। बाघ की मूछें हवा में हुए कंपन को भांप लेती हैं और शिकार की बिल्कुल सही स्थिति का पता लग जाता है। और इसकी जो अंधेरे में रास्ता ढूंढने में मदद मिलती है, जो, जो हवा में कंपन हो रही है इसकी मूछों की वजह से इसको रास्ता ढूंढने में भी मदद मिलती है। बाघ अपने इलाके में मूत्र करके अपनी गंध छोड़ते हैं। यह इलाका कई किलोमीटर बड़ा हो सकता है। एक बाघ किसी दूसरे बाघ के मूत्र की गंध को झट से पहचान लेता है, फिर उस इलाके में घुसना नहीं है या फिर घुसना नहीं है वो बाकी मर्जी होती है, ठीक है। तो ये इनका कम्युनिकेशन का वो है तरीका। बाघ मौके के अनुसार अपनी आवाज बदलता है। गुस्से में अलग आवाज निकालेगा, बाघ इनको उसको बुलाना होगा तो अलग आवाज निकालेगा, कभी दर्द हो रहा होगा या फिर करारा होगा तो अलग आवाज निकालेगा। बाघ का गुर्राना, जब ये गुर्राता है तो तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। तीन किलोमीटर दूर से आप पता लगा लोगे कि बाघ आने वाला है, ठीक है। हवा में पत्ते हिलने और शिकार के झाड़ियों में हिलने से हुई आवाज में अंतर भांप लेता है, यानी कि हवा से पत्ते हिल रहे हैं या फिर किसी आ, किसी कोई जानवर है या फिर कोई शिकार है उसकी वजह से पत्ते हिल रहे हैं, तो ये अंतर पता कर लेते हैं। बाघ के दोनों कान बाहर की आवाज इकट्ठा करने के लिए अलग अलग दिशाओं में ज्यादा घूम भी जाते हैं। तो काफी सारी विशेषताएं हैं बाघों की, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर लिख लीजिए, है ना, तो पूछी जा सकती है आपसे एग्जाम में। आगे देखते हैं, कई जानवर इतनी कम हो गई है कि लुप्त होने के होने का खतरा है, तो यहाँ पर ये विलुप्त होने वाली जो प्रजाति है उसमें इसको रखा गया है। जैसे उत्तराखंड का Jim Corbett national park, Rajasthan के भरतपुर जिले का जो घाना पक्षी विहार है वो, इन जंगलों में जानवरों का शिकार मना है। यहाँ लोग जानवरों या जंगलों को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते। कालबेलिया नाच की एक मुद्रा है। देखिए ये एक नाच की मुद्रा है, जैसे उल्टा होकर ऐसे ये डांस करते हैं, इसको बोलते हैं कालबेलिया, ठीक है। कालबेलिया कौन लोग होते हैं जो सांप वगैरह पकड़ते हैं, ठीक है। चार प्रकार के जहरीले सांप, ये भी पूछा जाता है। हमारे देश में क्या है, चार प्रकार के जहरीले सांप पाए जाते हैं। जहरीले सांपों में चार प्रकार हैं, कौन कौन से हैं? नाग, करैत, दुबोइया, अफाई। नाग, करैत, दुबोइया, अफाई, है ना, याद रखेंगे। सांप जब किसी को काटता है तो उसके दो खोखले दांतों, जो खोखले जहर वाले दांतों से उस व्यक्ति के शरीर में जहर चला जाता है। इस जहर से बचने का एक ही उपाय है, जिस व्यक्ति को सांप ने काटा है उसे तुरंत जहर के असर को खत्म करने वाली दवाई यानी कि सीरम दी जाए। इस सीरम सांप की जहर से ही बनाई जाती है और सभी सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों पर मिलती है।
एक दिन शाम को खाना खाते समय चिन्ना बाबू ने कहा, अम्मा इतने सारे आम पके रखे हैं, उनका मामड़ी तांड्रा, मामनी ता, मामड़ी तांड्रा बोलते हैं आम पापड़ को, ठीक है। चार हफ्तों का मेहनत वाला काम है। चलिए यहाँ पर केवल इंपॉर्टेंट यही है, सांप से संबंधित है, ठीक है, याद रखिएगा, नाग कुरत दुबैया फाई। चलिए ये कुछ चीज़ें और हैं, जैसे खाने की चीज़ का नाम दिया है, जैसे कच्चा दूध है तो पेट में पचने में कितना समय लगता है, दो घंटे पंद्रह मिनट। गिलास के पाचक रस में चार घंटे पैंतालीस मिनट। तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप याद रख सकते हैं। उबला हुआ दूध दो घंटे में पच जाता है, कच्चा दूध हमारे शरीर में ढाई घंटे, सॉरी सवा दो घंटे में पच जाता है। पूरी तरह उबला हुआ अंडा तीन घंटे तीस मिनट में पचता है, कम उबला हुआ अंडा तीन घंटे में पच जाता है, कच्चा अंडा फेंटा हुआ दो घंटे में पच जाता है, कच्चा अंडा एक घंटा तीस मिनट में पच जाता है। देखिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ और है यहाँ पर दी गई है, उन्नीस सौ अड़तालीस की घटना है। जॉर्ज मेस्ट्रल अपने कुत्ते के साथ शहर से लौट रहे थे। अच्छा यहाँ पर वह है कि बीज चिपके हैं, उन्होंने बताया गया कि दोनों पर बीज चिपके हैं, इन बीजों को अपने कपड़ों पर चिपकाकर देखकर वे हैरान हो गए। तो माइक्रोस्कोप निकाला, फिर वो सारी चीज़ें देखी। अच्छा इसमें बताया किसके बारे में है? अच्छा यहाँ पर वेलक्रो के बारे में बताया गया है। देखिए जो हमारी चप्पल वगैरह होती है ना, तो वो चप्पल एक एक वो एक आ, ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये ना, तो ये चप्पल है, तो ये चप्पल चप्पल के ऊपर लगाया जाता है वेलक्रो। इससे क्या है, चप्पल का ये जो तनी है वो एक दूसरे चिपक जाती है। तो ये चिपक जाने का आइडिया आया था 1948 में जॉर्ज मेस्ट्रल को, ठीक है। तो उन्होंने ये वेलक्रो बनाया। जैसे इसको खोलते हैं तो चर चर की आवाज आती है ना, तो इस तरह से, ठीक है। नाम याद रखिएगा, ये भी पूछा जा सकता है, कुछ भी पूछा जा सकता है। अब शिकारी पौधा नेपेंथिस, चूहे, मेंढकों, कीड़े मकोड़े और छोटे जानवरों का शिकार करता है। नेपेंथिस इसका नाम है। ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय राज्य में यह पाया जाता है। इसका आकार लंबे घड़े जैसा होता है, जिसके ऊपर पत्ती का ढक्कन होता है। घड़े से खास खुशबू निकलती है, जिसकी वजह से कीड़े मकोड़े चले आते हैं। पेड़ों के ऊपर पहुंचते ही कीड़े अंदर फंस जाते हैं और बाहर नहीं निकल पाते हैं। देखा, ये पौधा शिकार करते हैं, वह भी कितनी चतुराई से। तो यहाँ पर नेपेंथिस पौधे के बारे में बताया गया है, जो कि कीड़े मकोड़ों का, जानवरों का शिकार करता है, ठीक है, जिसमें चूहे, मेंढक, कोई भी हो, कोई भी कीड़ा मकोड़ा हो, सबका शिकार करता है ये, ठीक है। एक तरह की खुशबू छोड़ता है, जैसे ही कीड़े मकोड़े इसके पास आते हैं ये उनका शिकार कर लेता है, ये ढक्कन बंद हो जाता है, ठीक है। पौधे स्वयं भी अपने बीजों को दूर छिटक देते हैं। तो ऐसे कौन से पौधे हैं जो अपने बीज को अपने आप ही दूर छिटक देते हैं? सोयाबीन की फलियां, अच्छा हाँ, यहाँ पर एक ही दिया है, सोयाबीन की जो फलियां हैं वो अपने आप ही अपने बीज को छटक दूर दूर छटक देती है, ठीक है, याद रखिएगा।
मिर्च से संबंधित है, मिर्च हमारे देश में कहाँ से आई? तो पुर्तगाल देश के व्यापारी दक्षिण अमेरिका से भारत लाए थे। ठीक है, कौन लाया था? पुर्तगाल देश के व्यापारी कहाँ से लाए थे? दक्षिण अफ्रीका से भारत में वो मिर्च लाए थे। अब ये पूरे भारत में उगाई जाती है। देखिए, अलबरूनी से संबंधित एक फैक्ट पूछ लिया गया था, आप, अगर आपको याद हो, अलबरूनी से संबंधित एक फैक्ट पूछ लिया गया। तो सारी चीजें इसलिए मैं पूरी पूरी पढ़ रहा हूं क्योंकि कुछ भी रहना नहीं चाहिए, छूटना नहीं चाहिए। यह है 600 साल पुराना गढ़सीसर, गढ़सीसर यानी कि तालाब। जैसलमेर के राजा हैं गढ़सी, उन्होंने लोगों के साथ मिलकर इसको बनवाया था गढ़सीसर तालाब को। सजे हुए बरामदे, कमदे, बड़े हॉल, न जाने क्या क्या। यहाँ लोग मिलते जुलते थे, जलेसर जल से होते थे, गाने बजाने का प्रोग्राम भी होता था। इसके घाट पर बनाए गए स्कूल में आसपास के बच्चे पढ़ते थे। सभी इस बात का ध्यान रखते थे कि तालाब गंदा ना हो और सफाई में भी हाथ बांट से। तो यहाँ पर जैसलमेर, राजस्थान में जो जैसलमेर है वहाँ के एक राजा थे गढ़सी, उन्होंने गढ़सीसर तालाब बनवाए थे। ठीक है, आज से 650 साल पहले। अलबरूनी, हमारे हजार से भी ज्यादा साल पहले एक यात्री भारत आए जिनका नाम था अलबरूनी। अलबरूनी जिस से आए थे उसका नाम था उज्बेकिस्तान। अलबरूनी ने बहुत ही बारीकी से चीजों और जगहों को देखा और उनके बारे में लिखा। खासतौर से वे जो अपने देश से उन, उन्हें अपने देश से अलग कर लगी। चलो देखें कि अलबरूनी उस समय के तालाबों के बारे में क्या लिखा। यानी कि अलबरूनी एक यात्री थे जो भारत आए थे, उन्होंने भारत में जो तालाब हैं उनके बारे में काफी ज्यादा लिखा था और ये थे उज्बेकिस्तान के। कई सौ साल पुराने पानी के स्रोत। तो सौ साल पुराने पानी के स्रोतों में कौन कौन सी चीजें आती हैं? बावड़ी, तालाब, नौला, धारा। ठीक है, ये आप याद रखेंगे। 1986 में जोधपुर और आसपास के इलाकों में जब सूखा पड़ गया था तब भूली बिसरी बावड़ियों को एक बार फिर से याद किया गया था। मोहल्ले के लोगों ने मिलजुल कर बावड़ी में से 200 ट्रक से भी ज्यादा कूड़ा निकाला। बावड़ी ने फिर से प्यासे शहर को पानी पिलाया। इसके लिए चंदा मोहल्ले वालों ने दिया। कुछ साल बाद फिर अच्छी बारिश हुई, पानी की परेशानी कम हुई, अब फिर से बावड़ी को बुला दिया गया। तो बावड़ी एक तरह के तालाब होते थे क्या, बावड़ी, तालाब, नौला, धारा, तो ये पानी के स्रोत हैं, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, मृत सागर के बारे में बताया गया है। यहाँ पर मृत सागर, एक लीटर पानी में 300 ग्राम नमक होता है। जैसे एक लीटर पानी लो और उसमें 300 ग्राम नमक डाल दो, इसी तरह का मृत सागर है। और इस पर हम तैर भी सकते हैं। जैसे तो अगर आप इस पर लेट जाओगे ना तो आप लोग आपको लगेगा तैर रहे हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा नमक होता है।
कांच की स्लाइड पर खून की बूंदें मलेरिया मादा मच्छर एनाफिलिस से फैलता है। अच्छा, यहाँ पर एक फैक्ट बताया गया है, जो मलेरिया है बीमारी वो मादा मच्छर है, उसका नाम है एनाफिलिस, उससे फैलता है। मलेरिया की दवाई के बारे में बताया गया है कि मले-, मलेरिया की जो दवाई है बहुत पुराने समय से सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। पहले तो लोग छाल को उबालकर और छानकर ही इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब छाल से दवाई बनाई जाती है। तो मलेरिया मादा मच्छर एनाफिलिस से होता है। इसकी दवाई है कि सिनकोना वृक्ष होता है, सिनकोना वृक्ष की पेड़ की जो छाल है उससे इसकी दवाई बनाई जाती है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है आपके लिए। आगे बढ़ते हैं दांडी यात्रा के बारे में। दांडी यात्रा ये हुई थी 1930 में, भारत की आज़ादी से पहले, क्योंकि अंग्रेजों ने क्या है नमक पर रोक लगाई थी, ऊपर से नमक पर भारी टैक्स भी लगा दिया था। तो इस कानून से लोग अपने घरों से इस्तेमाल के लिए नमक नहीं बना सकते थे। भला बताओ, नमक जैसी चीज़ के लिए गुजारा कैसे हो? लोगों को मजबूरी में दुकानों से महंगा नमक खरीदना पड़ता था। इस बात से लोग नाराज थे। गांधी जी का कहना था, जो चीज़ हमें कुदरत ने दी है उसे बनाने में बंदिशें कैसी। तो यहाँ पर वही बात बोली गई है कि ये दांडी यात्रा है वो नमक से संबंधित है। नमक का जो कानून है उसको तोड़ने के लिए दांडी यात्रा 1930 में की गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अनीमिया, अनीमिया क्या है देख लीजिए, आज जान लेते हैं। खून टेस्ट में तो मेरा भी हुआ था, सिरिंज यानी इन्फेक्शन भरकर खून लिया गया था, जांच में तो अमीनिया निकला, सॉरी अनीमिया, अनीमिया। तो क्या है, डॉक्टर ने बताया कि हीमोग्लोबिन या फिर आयरन की कमी है। डॉक्टर ने ताकत की दवाई दी, गुड़ आंवला और हरी पत्तेदार सब्जियां जरूर खाने के लिए कहा। यह भी बताया कि आयरन यानी कि लोहा होता है। दिल्ली के स्कूलों में अनीमिया के कारण परेशानी, तो मैं अभी आपको बताता हूँ कि जब खून में हीमोग्लोबिन और आयरन की कमी हो जाती है तो अनीमिया हो जाता है। ये दिल्ली में भी फैल गया था एक बार 2007 में। नगर निगम के जितने भी स्कूलों में हजारों बच्चों को अनीमिया हो गया था। इसमें क्या होता है कि बच्चों की शारीरिक और दिमागी तंदुरुस्ती पर असर पड़ता है। इस कारण बच्चे ठीक से बढ़ नहीं पाते हैं और उनमें फुर्ती भी कम हो जाती है। जो कुछ पढ़ाया जाता है उन्हें समझ में में परेशानी होती है। आजकल इस स्कूलों में बच्चों के हेल्थ कार्ड बन रहे हैं और उनकी जांच भी चल रही है। अनीमिया बच्चों को आयरन यानी कि लोहे की दवाई दी जाती है। तो वही है, अनीमिया एक बीमारी है जो कि बच्चों में हो जाती है हीमोग्लोबिन और आयरन की कमी से। उसमें पतले पतले छोटे भूरे से रंग के कीड़े तैर कर देखने को मम्मी ने बताया कि मच्छर पानी में अंडे देते हैं, यहीं से ये निकलते हैं, इन्हें लार्वे कहते हैं। ठीक है, तो ये भी आप याद रखिएगा, जो मच्छर होते हैं वो पानी में अंडे देते हैं और इसमें पानी के जो अंडे होते हैं उसको लार्वे कहते हैं, लार्वे। ठीक है, इसलिए बोला जाता है ना कि पानी को इकट्ठा करके मत रखो कभी भी।
बछेंद्री पाल, तो बछेंद्री पाल के बारे में बताया गया है जो कि माउंट एवरेस्ट पर उन्होंने चढ़ाई करी थी। इनके गुरुजी थे ब्रिगेडियर ज्ञान सिंह, ठीक है। खुशी का माहौल सभी गा बजा रहे थे। बछेंद्री की एक मशहूर पहाड़ी गीत गाने थी, तो ये वो है। चलिए, यही बछेंद्री एवरेस्ट पर चढ़ने वाली भारतीय पहली महिला बनकर इतिहास रचा, ठीक है, याद रखेंगे बछेंद्री पाल भारत की पहली महिला थी जिन्होंने एवरेस्ट पर चढ़कर इतिहास रचा था। चलिए आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं और क्या है। सुनीता विलियम, अच्छा सुनीता विलियम के बारे में बताया गया था, बताया गया है नील आर्मस्ट्रॉन्ग चांद पर उतरते देखा, यानी कि सबसे पहले नील आर्मस्ट्रॉन्ग चांद पर गए थे। 1969 में नील आर्मस्ट्रॉन्ग चांद पर उतरने वाले सबसे पहले व्यक्ति थे। तो सबसे पहले चांद पर कौन गया था? नील आर्मस्ट्रॉन्ग, आपको पता है, सन याद कर लीजिए 1969। तो सुनीता विलियम उन्हीं से प्रभावित हुई थी, ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा। और सुनीता विलियम क्या है? सुनीता ने डटकर आगे पढ़ाई की, ट्रेनिंग ली और वे अंतरिक्ष में सबसे लंबे समय तक रहने वाली पहली महिलाएं बनी, ठीक है, याद रखेंगे। सुनीता विलियम का रिकॉर्ड क्या है कि अंतरिक्ष में लंबे समय तक रहने वाली पहली महिला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बता देता हूँ, चांगपा, ठीक है, नाम ग्लाय, तो नाम ग्लाय एक लड़का है यहाँ पर, उन्हीं से चांगपा के बारे में पता किया। तो चांगपा क्या है? एक इलाका है जिसमें बड़े इला, इलाका है जिसमें केवल पाँच हजार लोग रहते हैं। चांगपा जो होते हैं वो घुमंतु लोग होते हैं, ठीक है। चांगपा एक लोग हैं जो घुमंतु लोग हैं, एक जगह पर नहीं रहते हुए हमेशा भेड़ बकरियों के झुंड को लेकर पहाड़ों में हरे मैदानी मैदानों की खोज में घूमते रहते हैं। इन्हीं जानवरों से इन्हें अपनी ज़रूरत का सामान मिलता है, जैसे दूध, मांस, टेंट के लिए चमड़ा, स्वेटर और कोट के लिए ऊन, है ना। चांगपा खास तरह की बकरियां पालते हैं जिनके बालों से दुनिया की मशहूर पाशमीना शॉल बनती है, पाशमीना ऊल ऊन बनती है। जितनी ठंडी और ऊंची जगह होती है इन बकरियों के बाल भी उतने ही ज़्यादा और नरम होते हैं, इसलिए चांगपा इन्हें मुश्किल हालातों में भी इतनी ऊंचाई पर रहना पसंद करते हैं। यही है इनकी ज़िंदगी। तो चांगपा लोग होते हैं, घुमंतु लोग होते हैं जो कि भेड़ बकरे पालते हैं और इन्हीं से बनती है पाशमीना ऊन, जो आप पाशमीना शॉल मिलती है वो इन्हीं से बनती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बारे में और बताया गया है कि पाशमीना शॉल छह स्वेटरों के बराबर गर्मी होती है। इतनी गर्मी में मोटी बिल्कुल नहीं, गर्म होती है लेकिन वो पाशमीना शॉल मोटी नहीं होती, ठीक है। यह पाशमीना बनता है बकरियां, पहाड़ी बकरियों की एक खास नस्ल से जो लगभग 5000 मीटर की ऊंचाई पर रह सकती हैं। यहाँ सर्दियों में तापमान जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से भी कम माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता है।
इतने पतले कि बकरी के छह बाल मिलाकर तुम्हारे सिर के एक बाल की मोटाई के बराबर होंगे। अच्छा, इतना पतला बाल होता है इनका, ठीक है, जो बकरियां होती हैं। इसलिए पाश्मीना शॉलों को मशीनों द्वारा नहीं बुना जा सकता। इनकी बुनाई हाथों से करने के लिए खास बुनकर होते हैं। अगर एक बुनकर ढाई सौ घंटे बुनाई करे तब जाकर एक साधारण पाश्मीना शॉल तैयार होती है। ढाई सौ घंटे लगते हैं एक पाश्मीना शॉल को तैयार करने में, ढाई सौ घंटे लगते हैं। इतनी मेहनत सोचो, अगर डिजाइन वाली शॉल बुननी हो तो कितने दिन लगेंगे। बोट की तरह बने लकड़ी के डोंगे पानी में तैरते रहते हैं। श्रीनगर की डल लेक और झेलम नदी में इन डोंगों में कई परिवार रहते हैं। ये पानी में एक तरह का डोंगे, नाव जैसा बोला गया है, जो नाव होती है उनको डोंगे बोलते हैं। तो डोंगे ये क्या है, कश्मीर में जो भी श्रीनगर है, श्रीनगर में डल झील है, जो झेलम झील है, उसमें ये डोंगे तैरते रहते हैं और लोग उन्हीं में रहते हैं पानी के अंदर, ठीक है। श्रीनगर में बाहर से आए कई टूरिस्ट हाउस बोट में रहते हैं। हाउस बोट अस्सी फुट लंबे होते हैं और बीच से इनकी चौड़ाई आठ से नौ फुट होती है। तो यहाँ पर ये कुछ बताया गया है कि खिड़कियों के बारे में। इसमें सबसे पहले सबसे ऊपर वाला देखते हैं। यहाँ के पुराने घरों की खासियत यह है कि पत्थर, ईंट और लकड़ी को मिलाकर बनते हैं। घरों के दरवाजे, खिड़कियां और डिजाइनर मेहराब बने होते हैं। तो ये वहीं की बात हो रही है श्रीनगर की, ठीक है। यहाँ के पुराने घरों की खासियत यह है कि जालीदार खिड़कियां होती हैं, बाहर की ओर उभरी हुई होती हैं। इन्हें हम डब कहते हैं। क्या कहते हैं? डब। इन्हें बै, इनमें बैठकर बाहर का नज़ारा बढ़िया दिखता है। ये आपको बाहर की तरफ एक खिड़की दिख रही है, इसको डब कहते हैं, ठीक है। हाउस बोट में कई घरों में, घरों के अंदर ही छत पर लकड़ी की सुंदर नक्काशी होती है। इन्हें एक खास डिजाइन खत्म बंद है जो जिक्सो पजल जैसा दिखाई देता है। चलिए, ये कुछ और विशेषताएं हैं हाउस बोट वगैरह की श्रीनगर में जो घर हैं उनकी। आगे बढ़ते हैं, झूम खेती। झूम खेती का एक तरीका निराला है, ठीक है। तो लास्ट पॉइंट है ये, जिसमें झूम खेती के बारे में बताता हूं मैं। एक फसल काटने के बाद जमीन में कुछ साल तक आराम देते हैं। झूम खेती में क्या होता है, एक फसल कर दी, फसल काट दी, आ, कुछ साल तक उसको फिर ऐसे ही छोड़ देते हैं, उसमें खेती नहीं करते। इस जगह जो बांस या जंगल उगाता है उन्हें उखाड़ते नहीं है, बस गिराकर जला देते हैं। यह खास जमीन में खाद का काम करती है। जमीन को जलाते हुए आसपास के पेड़ न जलें, जंगलों को नुकसान न पहुंचे, यह भी देखना पड़ता है। फिर जब इस जमीन में खेती की बारी आती है तो जमीन को सोजा जोता नहीं जाता, मिट्टी के हल, मिट्टी को हल्के से हिलाकर बीज छिड़क देते हैं। एक ही खेत में अलग अलग तरह के बीज जैसे मकई, सब्जियां, मिर्च और चावल बोए जाते हैं।
फसल के समय भी अनचाही घास पौधों को उखाड़ते नहीं हैं, इन्हें गिरा देते हैं ताकि वे जमीन की मिट्टी में मिल जाएं। इससे भी जमीन उपजाऊ बनती है। अगर फसल पकने पर एक गांव में सबसे बड़ा त्यौहार मनाया जाता है, सब साथ में खाना पकाते हैं, खाते हैं, मजे करते हैं। चेराव नाच, चेराव नृत्य है, ठीक है, चेराव नृत्य भी करते हैं। इस नाच में जमीन पर बांस की डंडी लेकर दो लोगों की जोड़ी आमने सामने बैठती है और डोल की ताल पर डांडिया को जमीन पर पीटते हैं। डांडिया के बीच लोगों की एक कतार में खड़े होकर कूदते हैं। तो ये आपका खत्म हो चुका है। 5th class में जितने भी एनसीईआरटी के इंपॉर्टेंट पॉइंट थे मैंने आपको सारे बता दिए। ये झूम खेती के बारे में था, इसको और भी अच्छे से पढ़ लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है, और अपनी लैंग्वेज में इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो लगे वो लिख लेना। तो दोस्तों हमने पूरी एनसीईआरटी की जो ईवीएस है उसकी समरी को कंप्लीट कर लिया है। CLASS 3rd, class 4 और क्लास 5th की ये एक पूरी मैराथन वीडियो थी। इससे बाहर आपका कोई भी प्रश्न नहीं जाएगा। अगर इससे बाहर कोई प्रश्न जाता है, वैसे नहीं जाएगा, कोई भी जाता है तो जो मैं ईवीएस का कंटेंट जो भी पढ़ाऊंगा वहां से कवर हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको यहाँ से कुछ भी सीखने को मिला है, नया मिला है, तो इस वीडियो को आप लोग ज़रूर लाइक करेंगे, दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, और अगर पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट ज़रूर कर लेना, ठीक है। मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।